कि फाइनली हम लोग आ चुके हैं होटल ताज के पास यह देखिए कितना यह खुब्सूरत है यह है यह में बिल्डिंग है यह में बिल्डिंग और इसके बगल में जो है और रॉय कि है सेकंड बिल्डिंग तो बाइद असलाम लेकूं देखिए तुमारे चानल स्वाधर ता यह में बिल्डिंग ताज का में बिल्डिंग और यह जो सेकंड में देख रहा है और यहां आने के लिए हम लोगों ने है यह देखिए गाइस हमेरा विल्डिंग है हम लोग आचुके हैं वोटल अबराय के सामने तो गाइस हम लोग आचुके हैं वोटल अबराय के सामने यह देखिए है और पीछे गेट्वे ऑफ इंडिया यह बहुत ही खुप्रत जग है अगर आप लोग मुंबई यह तो यहां पर दरूर आएं यहां एक बार आकर आप लोग है और बगल में बोट राइट भी हो रहा है वो भी दिखाएंगे आप लोगो को काफी ज़ादा पीड है कैसे पिल्ट आलोगे मोबाई यह देख सकते हो आप लोग गाईज हमारे सिख पाजी लोग और यह देखिए होटल ताज का में गेट यह देखिए होटल ओब रॉय और यह है में बिल्डिंग होटल ताज है वहाद ही खुपसूरत है यह देखिए यहां पर बोट राइडिंग भी हो रही है मोटर बोट का 1500 रुपिस चार्ज है और जो है स्पीड बोट उसका 300 रुपिस चार्ज है सुरी 3000 रुपिस यह देखिए सामने गेट वे आफ इंडिया वहाथ ही खुपसूरत नाजारा है तो गाइस हम तो दीरे दीरे आगे बढ़ चुके हैं और मुझे मन था बोट राइडिंग करने का बट जब प्राइस पुछा हम मैंने तो दी ज्यादा मैंने गा है मोटर बोट का 1500 रुपिया और स्पीड बोट का 3000 रुपिस चार्ज है जो किया फॉर्ट में करते हैं लोग मना कर दिया मैंने मना कर दिया कि नहीं करना चलो फिर कभी आएंगे तो कर लेंगा कि देख लोगाइस क्या ही होग फूरत नजारा है मशाल्ला कि देखो पीछे होटल ताज इदर गेट वे ओफ इंडिया पगल मैंता मुंदर आओ इस यह देखिए होटल ताज का रात का नजारा सौरी ताज होटल यह है में बिल्डिंग रात में काफी अच्छा लगता है यहां का दियूस क्योंकि लाइट वगेरा जल जाती है ना उसके बाद और काफी आवाज आ रही है गाईज यहां से और इधर सामने गेटवे ओफ इंडिया और अगर हम लोगों को टाइम मिला तो हो सक्टा मरीन ड्राइब भी जाए पिर देखे गाईज यहां पर नाइट का नजारा अपर जार आई अच्छा है अहां पर ताइम करें यह सामने अच्छा से अंदर जाते हैं और यह दू बिलिंग आप देखी रहे हैं यह उतना ची यह दूट अज़िए बस ना मनगा लगा लागा अल्दर से बेखी है अब हम लोग चलते हैं जाना है जो वेटी इस शालना है वेटी में भी थोड़ा साथ वीडियो गोनाना है नाइट आशूट करना अब आप आप ए झाल गयाई